नमशकार आज में आपको बताऊवंगे प्रिंसस काट बलाऊज कटिंग करिंग तौ यहां पर जैसे आप लोगोंने कमेंट किया है कि बद्तिर चेष्ट का हमें प्रिंसस कत बलाऊज बताऊज तो यहां पर दिखिए सब gle → कापने अस्तल की करेंगी फिर हमारा जो शारी कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे तो देखे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को जार से जारा शेयर कीजिए कुछ समझ में नहीं आये तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिए अब देखे यहां पर हम सबसे पहले अस्तल को डबल करके रखेंगे उसके पाद हमें अपनी लंभाई का निशान लगाना है तो हम 14 इंच की लंभाई रखेंगे प्लाउच की तो 15 इंच पर निशान लगाएंगे अब यहां पर हम गला बनाएंगे वो बनाएंगे भूट नेगे तो 7 इंच लेंगे हम यहां पर सोल्डर तो अगर आप डीप बनाएंगे तो आपको 5 इंच के सोल्डर लेने है आरूमल लेंगे वो भी लेंगे हम 7 इंच अब हमें अपना जो फिटिंग का निशान है वो लगाना है तो 32 है तो 8 इंच पे हमें फिटिंग का निशान लगा लेंगे उसके बाद 2 इंच हमें लेना सिलाई के लिए कपड़ा अब हम यहाँ पे गले की चोड़ाई लेंगे 3 इंच गले की लंबाई लेंगे हम यहाँ पे 5 इंच और यहाँ पे हमें ऐसे गोलाई में आदा इंच हम यहाँ पे आरूमल का कटिंग करेंगे कि जोलना आए चार तो हमारा यहां पर टक्स का निशान आएगा साड़े नौ इंच में इसके बाद हमें ऐसे करके इसको मिलाना है अब देखिए यहां पर हमें एक इंच लेना है पप के लिए एक इंच लेंगे यहां पर अब दो इंच कपड़ा हमारा जाएगा प्लेट में तो दो इंच हम यहां पर लेंगे अब यहां पर हमें आदा इंच की दूरी रखते हुए इस तरीके से गोलाई में निशान लगाना है सबसे पहले तो हम यहां पर एक अच्छा सा सेट दें इससे हमारा पप अच्छा आएगा इसको हम बाद में काटेंगे यह हो गया हमारा आगी का अब हमें निकालना है पीछे का पलड़ तो यहां पर भी हमें साथ इंच की सोल्डर लेने हैं इस तरीके से साथ इंच आरोमल अपना जो फिटिंग का कपड़ा है आठ इंच यानि कि 32 चेस्ट का तो आठ इंच हमारा यह फिटिंग का कपड़ा उसके बाद दो इंच हम लेंगे सिलाई के लिए कपड़ा अब यहां पर रखेंगे हम अपना आगे बाला पलड़ अब देखें जो हमने दो इंच यह जादा लिया है ना इसको हम ऐसे कर देंगे अब बाकी हम इसी के नाप का कटिंग करेंगे यह हो गया हमारा पीछे का अब देखें पीछे की प्लेट हम यहां पर ऐसे बीच में लगाएंगे यह हो गई हमारी पीछे की प्लेट अब यह कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से में बाजू निकालनी है सबसे पहले तो हम यह लेस को निकालेंगे इसको आदादा करके लगाएंगे बाजू पर कपड़े को करना हमें डवल कि यहां पर अगे का पल रख ली है यह हमारा पीछे का है करेंगे पहले इसपर सिलाई लगा लेगे अच्छे से यह हमारा पीछे का अब यह कपड़ा बचा हुआ है इसमें से निकालनी हमें बाद जो यहां पर हमारे जो कपड़े की लंबाई है वो 15 इंच है और चोड़ाई है 13 इंच तो 13 इंच की हम लंबाई रखेंगे और 15 इंच की चोड़ाई तो हमें इसको ऐसे करना है इस तरीके से तो चोड़ाई बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर हम ऐसे करेंगे और पट्टी लगा लेंगे तो सबसे पहले हम इसकी कटिंग करते हैं जैसे हमारी यहां पर 15 इंच की चोड़ाई है इस तरीके से 15 इंच की चोड़ाई है इसको हमें ऐसे डबल करना है इस तरीके से अब यहां पर हमारी चोड़ाई है 18 इंच तो डबल करके हमें 9 इंच लेना है यहां पर हमें 9 इंच लेंगे और यहां पर हमें 4 इंच लेना है ऐसे और इसको हमें उपर की साइड इस तरीके से ले के जाना है तो हमारा ये कटिंग का कपड़ा इसको जोड़ेंगे इसको हमें ऐसे करके जोड़ना है इस तरीके से जोड़ लेंगे तो यहां पर हमारी चोड़ाई 18 इंच है 9 इंच डबल करके तो 18 इंच की हमें चोड़ाई मिल गई यहां पर इस तरीके से जोड़ेंगे उपर से रखेंगे और यहां पर तो हम इसको बराबर करेंगे चोटा बड़ा हो रहा है तो देखिए यहां पे अस्तल कम है तो इसको नहीं लगाएंगे इसके लिए बाजू के लिए जैसे हमें अस्तल लगाना तो दूसरा अस्तल लेंगे तो बो मैं आपको इस्टिचिंग में बताऊंगे तो चलिए, अब मैं आपको सकी श्टिचिंग बताती मैं अब देखें, यहां पर जैसे को जुचा रखा ए giysra Barb beating आपको भी मैं लिखें, तो अब हम मैं इसकी कटिंग करेंगे जैसा हमारा सेड़् के बराबर हमें कटिंग करना है तो यहां पर हमारा उल्टा आए, उल्टे को उपर हमें अस्तल को रखेंगे पहले पहले हम बीच में सिलाई लगा ले अस्तल के बराबर हमें कटिंग करना है तो यहां पर हमने एक पार्ट को अच्छे से जोर लिया है झाल कर दो कर दो कुछ पर बमहाने एक इस तरीके से हम इसको रखने। देखेंगे कि हमें एसी चरा करके जोडना है क्योंकि नीचे से कप्रे को काट है तो इस पाथ का ध्यान डखना है कि जब भी आप जोड़ेंगे न ला तो यहाँ पर देखने इस तरीके से रखें तो इससे की आम कि यहां पर हमने कपड़े को काटा है यह हमारी प्लेट है तो आप इसको जोड़ेंगे कि अब इसके ऊपर से हमें एक सिलाई लगा लेंगे इससे हमारा कपड़ा अच्छे से दम जाए कि अब दूसरी साइड भी हम इसको नीचे से ही जोड़ेंगे इस तरीके से कि अब देखो हमने यहां पर उपर से सिलाई लगा लिए इससे क्या है कपड़ा अच्छे से दब जाएगा और यहां पर रूह भी निकलेंगे अब इसके बाद हमें इस सोल्डर काटने हैं आगे के और यहां से हम ऐसे करके एक इंच पर गोलाई देंगे क्योंकि यहां पर देखी कुर्णा जादा निकल रहा है तो देखे इस तरीके से आप देखेंगे ना तो यहां पर एक उन्ना है तो यहां से हम ऐसे कार अब हमें एक इंच लेना ए पट्टी की चोड़ाई एक इंच लेके इसको अंदर की शाट धवा देंगे कि यहां पर हम ऐसे करके कपड़े को तिर्चा करेंगे पहले गले के लिए यहां पर हमें एक इंच की चोड़ाई लेनी है पट्टी की अब देखें यहां पर हमने पट्टी की चोड़ाई ले एक इंच आप इसको हम ऐसे करके रखेंगे अब पट्टी की उपर हम सिलाई लगाएंगे अब सिलाई लगाएंगे बाद इसको अंदर की चाट दबाके हमें तुर्पाई करनी है इस तरीके ज़े तो यहां पर देखें हमारा आगे का गला तयार है इस तरीके से अब हमें पीछे का गला तयार करना है और फिटिंग की सिलाई लगानी है सबसे पहले हम यहां पर सिलाई लगा लेंगे पूरे पर अबदीं दो चाहँ पुर्णास अब सबसे पहले प्लेट डालेंगे जो हमारा निशान है प्लेट का यहां पर हमें प्लेट डालनी है यहां पर लेंगे हम एक इंच और इसको कम करते हुए हमें पांच इंच रखनी यह लंबाई तो यहां पर देगे हमने पीछे की प्लेट डाल ली अब हम इसमें हुक वाली और काज वाली पट्टी लगाएंगे अब यहां पर हमारी पट्टी के चोड़ाई है चार इंच इसको हमें ऐसे रखना और यहां पर हम चलाई लगा लेंगे यहां पर ऐसे करके पट्टी बनाएंगे इस तरीके से अभ इसको अंदर के शाड दवाएंगे इसके करके हम इसको बराबर नापैंगे इस तरीके से और जो भी छोटा बड़ा हो रहा है तो नीचे की साइड हम इसको बराबर करनें में अभी पठी लगानें, लिकिन आभी नहीं नहीं लगाएंगे, पहले हम इसे में गली में पठी लगाएंगे हमारी पठी तिरुच्छी है, जो मैंने अभी कटिंग करके आपको बताई थी तो इसी को लगाएंगे अब यहां पर हम इसको ऐसे जोड़ेंगे इस तरीके से यहां पर हमने सोल्डर को जोड़ लिया है अब हम यहां पर लगाएंगे पहले पिटिंग के सिलाई जितनी हमें लगाने तो मैंने यहां पर अब यहां पर और यहां पर हमें कपड़ा मिल रहा है तो यहां पर हम अंदर की साल इसको दबा के सिलाई लगा लेंगे तो अब यहां पर कच्छी लगाएंगे उसके बाद हम यहां पर तुर्पाई करेंगे चैसां देखिये जैसे आप लोगों ने बोलाएं कि हमें फिरा विचानी के बना रहे हैं आप लोगों के कैने पर ही बना हो न तो प्लीज ज़्धे-ज़ादसे-ज़ादस शेयर की जिए और मैं आप की सारी इस, न पर दोन सब्सक्ष्ट गरूत शांतब तो यहां पर देखिए हम इस तरीके से छिलाई लगा लेंगे और इसको अंदर की शार्ट दबा के ऐसे तो यहां पर देखिए हमने नीचे की साइड भी छिलाई लगा ली है अब यहां पर हमारा पीछे का गला है तो इसको हम अंदर की साइड ऐसे दबा के तुर्पाई कर लेंगे अब यहां पर देखिए हमारा गला पीछे का भी तैयार हो गया है तुर्पाई कर लिए हमने दोनों साइड अब हमें इसमें लगाने बाजू तो देखिए यहां पर हम इसको बरावर कर लेंगे यहां से और फिर लगाएंगे इसमें बाजू इस तरीके से अगर आपको छोटा बड़ा लगे तो उसको बरावर कर लें तो अगर आप में बाजू लगाना नहीं आता है तो प्लीज आप चैनल में देख लें मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीकी से बाजू लगाना बताया है तो यहां पर वीडियो फिर ज्यादा बड जाएगा धन्यवाद